हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं prediabetes के बारे में, एक ऐसी डिजीज कंडीशन जो लगभग 14% लोगों को हिंदुस्तान में अफेक्ट कर रही है और दुर्भाग्यवश उनमें से 80% लोगों को इस बीमारी के बारे में अवेयरनेस भी नहीं है। यही वो कंडीशन है जहां से बीमारी को पूरी तरह रिवर्स किया जा सकता है और अगर रिवर्स नहीं किया गया तो अगले 10 सालों में, आने वाले 10 सालों में यही बीमारी diabetes का विकराल भयावह रूप ले लेगी। आइए हम जानते हैं कि prediabetes क्या है। ये वो डिजीज कंडीशन है जब आपको diabetes तो नहीं हुई है, लेकिन आपके बॉडी के अंदर, आपके ब्लड के अंदर शुगर का लेवल नॉर्मल से ऊपर चला गया है, लेकिन इतना ऊपर नहीं गया है कि आपको diabetes डिक्लेयर किया जाए। तो समझते हैं इसके शुगर के लेवल के लिमिट्स के बारे में। अगर फास्टिंग का bloodsugar level अगर 100 के अंदर है तो वो नॉर्मल हेल्दी कंडीशन है। 100 टू 125 मिलीग्राम परसेंट है तो वो ही कंडीशन prediabetes है। 125 से अगर ऊपर चला गया है तो आप diabetic कंडीशन में एंटर कर चुके हैं। नाश्ता करने के 2 घंटे के बाद का शुगर का टेस्ट करने से बेहतर है prediabetic पेशेंट्स को OGTT, oral glucose tolerance test करवाना चाहिए, जिसके अंदर के लगभग 8 से 12 घंटे की फास्टिंग की जाए, ओवरनाइट फास्टिंग की जाए, भूखा रहा जाए, उसके बाद सुबह में 75 ग्राम ग्लूकोज की मात्रा एक ग्लास पानी के अंदर पिलाकर कंज्यूम की जाती है और उसके बाद 2 घंटे की गैप देने के बाद ये टेस्ट किया जाता है। अगर उसके अंदर शुगर का लेवल 140 से नीचे आता है तो ये हेल्दी कंडीशन है। 140 से 199 मिलीग्राम परसेंट के बीच में आता है, यही prediabetes की कंडीशन है। और अगर 199 से 200 से ऊपर चला गया है तो अब आप diabetic कंडीशन में, diabetic सिचुएशन में, diabetes की कंडीशन में आ चुके हैं। इसके बाद तीसरा पैरामीटर जिसकी मैंने पिछले अपने प्रीवियस वीडियो में भी बात की थी, जिसे मैं आई बटन में शेयर कर दूंगा, कि अगर HbA1c का लेवल, जिसे कि ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन भी कहा जाता है, उसका लेवल अगर 5.7 से कम है वो नॉर्मल हेल्दी कंडीशन है। 5.7 से 6.4 है वो prediabetes कंडीशन है जिसकी आज हम बात करने वाले हैं। और अगर 6.4 से ऊपर चला गया है वो एक डिजीज कंडीशन है जिसे कि diabetes मेलाइटस कहा जाता है। आइए अब हम जानने की कोशिश करते हैं prediabetes को कैसे पहचाना जाए, इसके साइन या सिम्टम्स क्या हैं। अनफॉर्चुनेटली इनिशियल स्टेज में prediabetes की कंडीशन में कोई खास सिम्टम डेवलप नहीं होता या कुछ बहुत माइल्ड सिम्टम डेवलप होते हैं, जिसकी वजह से ही ये लंबे समय तक अनडायग्नोज्ड डिजीज कंडीशन रह जाती है। लेकिन उन माइल्ड सिम्टम्स को भी पहचाना जा सकता है, उन्हें हम 3P के नाम से जानते हैं। पॉलीयूरिया यानी यूरिन का ज्यादा आना, पॉलीफेजिया यानी भूख का ज्यादा लगना, पॉलीडिप्सिया यानी प्यास का ज्यादा लगना, वजन का घटना और कमजोरी का बढ़ना। इन इनिशियल सिम्टम्स को भी हम अगर पहचान लें तो prediabetes कंडीशन को रिवर्स किया जा सकता है और आगे diabetes में जाने के खतरे को भी टाला जा सकता है।
लेकिन अगर ये prediabetes के सिम्टम्स अगर आप में डेवलप नहीं हो रहे हैं तो कुछ वार्निंग साइंस भी हैं जिनके जरिए से आप पहचान सकते हैं कि diabetes होने वाली है या prediabetes की कंडीशन में जाने की संभावना आपकी ज्यादा है। सबसे पहला फैमिली हिस्ट्री। अगर आपके फादर या मदर को diabetes है, आपके सिबलिंग्स को, आपके सिस्टर या ब्रदर को diabetes है, तो आप भी हाई रिस्क पर हैं। अपने आप को अलर्ट मोड में रखिए, संभल के रहिए। अगर आपकी उम्र 45 साल से ऊपर हो गई है, यानी कि diabetes या prediabetes होने की प्रोबेबिलिटी आपको बढ़ गई है। ओवरवेट, वैसे तो वजन और हाइट का एक प्रोपोर्शन होना चाहिए, लेकिन एक सिंपल सा मैं आज आपको पैरामीटर बताने वाला हूं जिसे हम बोलते हैं वेस्ट साइज। अगर आप मेल हैं और आपका वेस्ट साइज 40 इंचेस से ज्यादा है और अगर आप फीमेल हैं और आपका वेस्ट साइज 35 इंचेस से ज्यादा है तो आप अलर्ट हो जाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट वार्निंग साइन है prediabetes और diabetes के शुरू होने का, आने का। अगर आप एक्टिव नहीं हैं, अगर आप हफ्ते में 3 बार से कम एक्टिव हैं, 3 बार से कम आप मूवमेंट कर रहे हैं, 3 बार से कम आप वॉक कर रहे हैं हफ्ते में, 3 बार से कम आप एक्सरसाइज कर रहे हैं हफ्ते में, तो वो भी prediabetes के लिए आप दावत दे रहे हैं, उसे बुलावा दे रहे हैं। गेस्टेशनल diabetes वो कंडीशन जब प्रेगनेंसी के दौरान मां के अंदर शुगर का लेवल नॉर्मल से ऊपर चला जाता है, diabetes शुरू हो जाती है और अमूमन प्रेगनेंसी के बाद, डिलीवरी के बाद वो रिवर्स हो जाता है। ऐसी कंडीशन में भी मदर्स को अलर्ट रहना चाहिए और हर 2 से 3 साल में अपने शुगर के लेवल को बार-बार टेस्ट कराते रहना चाहिए। फैमिली बैकग्राउंड यानी कि आपका ओरिजिन, माना जाता है कि बहुत सारी स्पीशीज, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जहां पर शुगर के होने की संभावना ज्यादा है, जैसे कि अमेरिकन इंडियंस या एशियन अमेरिकन्स के अंदर शुगर के बढ़ने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, उनको अलर्ट रहने की जरूरत है। उसके अलावा स्ट्रेस डेफिनेटली एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारे बदलाव लाता है, हार्मोनल लेवल के अंदर बहुत सारे बदलाव लाता है और शुगर के लेवल को बढ़ा सकता है, बढ़ा देता है। और इसके अलावा डाइटरी रोल भी बहुत बड़ा है। आपकी फूड इंटेक, आप क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं, इसका भी बहुत बड़ा रोल है। उसके लिए मैं अपने प्रीवियस वीडियोस में बात कर चुका हूं, उसे मैं आई बटन में ऊपर शेयर कर दूंगा, उसको आप देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि खाना कितना बड़ा रोल प्ले करता है diabetes के पैदा होने में। तो अगर ये सारे वार्निंग साइन में से कोई भी 2-3 साइन अगर आपके अंदर हैं, दिखाई दे रहे हैं, तो आप अलर्ट हो जाइए, आप रिस्क पर हैं, आपको diabetes हो सकती है, आपको prediabetes हो सकती है। अभी रिस्क से कैसे अपने आप को बचाया जाए? सबसे पहला, जैसे मैंने बताया, वेट को कंट्रोल किया जाए, अपने बेली फैट को कम किया जाए, अपने इंचेस हमेशा नापते रहें, वेस्ट साइज हमेशा नापें और उसको कंट्रोल में रखें। एक्सरसाइज करें, बी एक्टिव, कम से कम हफ्ते में 3 दिन या उससे ज्यादा, 30 से 60 मिनट या उससे ज्यादा एक्सरसाइज रेगुलरली करें। अपने खाने पर कंट्रोल रखें, क्या खाना है क्या नहीं खाना है इसको अच्छे से समझ लें, क्या चीज खाने से आपका शुगर का लेवल बढ़ जाएगा, बढ़ सकता है, उसका ध्यान रखें। ये सारी डिटेल मैं ऊपर आई बटन में आपको शेयर करने वाला हूं। इसके साथ साथ स्मोकिंग और अल्कोहल को भी बिल्कुल छोड़ दें, ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है जो आपकी बॉडी के अंदर शुगर के लेवल को, स्ट्रेस के लेवल को हमेशा बढ़ा कर रखता है। असल में diabetes को मैनेज करने के लिए insulin का अच्छा बनना, insulin का ठीक से काम करना और बीटा सेल्स का हेल्दी रहना ही हमारा मुख्य लक्ष्य होता है।
क्योंकि आप prediabetes कंडीशन में हैं तो आपका शुगर का लेवल नॉर्मल से तो ऊपर गया है, बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया है। ऐसे में बहुत ज्यादा दवाइयों की जरूरत नहीं पड़ती है। ऐसे में लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करके अपने आप को एक्टिव बनाकर और अपने खान पान में थोड़ा सा बदलाव करके आप prediabetes को पूरी तरह रिवर्स कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं और diabetes में जाने की संभावना खत्म हो सकती है। आज मैं कुछ ऐसे ही आइटम आपको बताने वाला हूं जो आपको अपने खाने में इस्तेमाल करनी है, जो कि आपके शुगर के लेवल को नॉर्मल से नीचे ले आएंगी, नॉर्मल के रेंज में ले आएंगी। सबसे पहले कुंदरू, जिसे बोटानिकली कॉक्सीनिया इंडिका भी कहा जाता है, जो insulin की सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है, ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को बॉडी में बढ़ा देता है, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके फ्रूट का आप कुक करके सब्जी बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके फ्रूट या उसके लीफ को ड्राई करके उसके पाउडर को दो से पांच ग्राम पानी के साथ आप सुबह शाम लेकर शुगर के लेवल को, prediabetes की कंडीशन को रिवर्स करने में फायदा उठा सकते हैं। इसके बाद मैं जिसकी बात करने वाला हूं वो है बहुत ही कॉमन किचन इंग्रेडिएंट जो आपकी किचन में बहुत आसानी से मिल जाएगा, जिसे मेथी दाना भी कहा जाता है या फेनुग्रीक सीड के नाम से भी जाना जाता है, जो कि बेहतरीन सोर्स है विटामिन्स का, मिनरल्स का और एंटीऑक्सीडेंट्स का, जो आपकी बॉडी को एनर्जाइज करता है, आपके खाने को टेस्टी भी बनाता है और साथ के साथ आपके शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में भी मदद करता है। इसके अंदर कुछ एक्टिव फाइटो एक्टिव्स, फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, जैसे कि गैलेक्टोमैनन और सॉल्यूबल डाइटरी फाइबर्स होते हैं, जो कि ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को इंटेस्टाइन से डिले कर देते हैं, कम कर देते हैं, जिससे कि तुरंत शुगर का लेवल ब्लड में नहीं बढ़ता। इसकी थोड़ी सी मात्रा, सिर्फ आधा चम्मच भी अगर आप सुबह शाम ले रहे हैं या इसके पाउडर का आधा चम्मच सुबह शाम ले रहे हैं, तो यह आपके शुगर को कंट्रोल करने में कामयाब है, कारगर है। और इसके अलावा इसे रात भर आप पानी में भिगो के छोड़ दें, इसकी एक चम्मच की मात्रा को, और सुबह को छान कर उस पानी को इस्तेमाल करें, ये भी आपके ग्लूकोज को नियंत्रण करने में, कंट्रोल करने में बेहतरीन रोल प्ले करने वाला है। इसके अलावा एक और बहुत कॉमन इंग्रेडिएंट की मैं बात करने वाला हूं, जिसे हम कलौंजी कहते हैं, नाइगेला सटाइवा। ये भी मेथी की तरह बहुत विटामिन, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स का रिच सोर्स है, भरपूर सोर्स है, जो आपकी बॉडी को ताकत देता है, स्ट्रेंथ देता है, आपके टिश्यूज को डैमेज होने से, खास तौर पे आपके बीटा सेल्स को डैमेज होने से बचाता है, insulin के प्रोडक्शन को, insulin के सेंसिटाइजेशन को बढ़ा देता है। इसकी बहुत थोड़ी सी मात्रा, लगभग डेढ़ ग्राम से लेकर तीन ग्राम के बीच में भी अगर डेली ली जाए सादे पानी के साथ, तो ये भी आपको prediabetes कंडीशन को रिवर्स करने में भरपूर मदद कर सकता है, मदद करता है। बहुत ही कॉमन वेजिटेबल की मैं बात कर रहा हूं, सभी जानते हैं उसके बारे में, करेला, जिसे बोटानिकली मोमोडिका कैरेंशिया के नाम से जाना जाता है। इसकी सब्जी बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि शुगर को घटाने में कारगर है। इसके सीड्स का खास तौर पर अगर आप पाउडर बनाकर आधे से एक चम्मच अगर आप नियमित रूप से ले रहे हैं, तो ये भी आपके शुगर को कंट्रोल करने में बेहद कारगर है। इसके अंदर एक फाइटो एक्टिव मिलता है, जिसे कैरेंटीन के नाम से जाना जाता है, जो insulin को सेंसिटाइज करता है, insulin को एक्टिवेट करता है और ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन में भरपूर मदद करता है शरीर के अंदर।
जिससे कि शुगर का लेवल धीरे धीरे घट जाता है और नॉर्मल रेंज में आ जाता है। यानी कि prediabetes कंडीशन जहां पर आपको दवाई की जरूरत नहीं है, जरूरत है तो कुछ ऐसी फूड आइटम्स को जोड़ने की जो कि लंबे समय तक आप इस्तेमाल करें, हमेशा आप इस्तेमाल करें और शुगर का लेवल हमेशा नॉर्मल लिमिट के अंदर रहे। जरूरत है अपने लाइफस्टाइल को अच्छा करने की, जरूरत है अपने आप को एक्टिव रखने की, एक्सरसाइज करने की, योगा करने की, प्राणायाम करने की और अपने आप को फिट रखने की। इसी के साथ मैं अपनी आज की बात को पूरा करूंगा और मेरे जरिए से दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे इस चैनल को, मेरी इस वीडियो को जरूर लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।